और एक काम आप और कर सकते हैं, एक मोम बनाना चाहिए आपको, जैसे पेट्रोलियम जेली आती है वैसलीन की, वैसे ही एक चीज़ आप अपने घर पे बना सकते हैं। नमस्कार, स्वागत है आप सबका Baby Care Family पर। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे जो सर्दियों का मौसम आ रहा है, तो इस सर्दियों के मौसम में एक सबसे कॉमन प्रॉब्लम होती है स्किन के क्रैक होने की। जो स्किन होती है हमारी वो फटी फटी सी हो जाती है, हमारे जो पैरों की एड़ियाँ हैं वो फट जाती हैं, हाथ फट जाते हैं, हमारे होठ फट जाते हैं और हमारे जो गाल हैं इसकी स्किन फट जाती है। ये सिर्फ हमारे साथ ही नहीं होता, हमारे बच्चे के साथ भी होता है। तो ऐसा हम क्या अप्लाई कर सकते हैं इन चीज़ों के ऊपर जिससे जो हमारी स्किन है उसमें मॉइस्चर आए, जो हमारी स्किन है वो सॉफ्ट हो जाए। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा। आइए अपनी वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। सर्दियों के टाइम पे जो हवा होती है, ठंडी हवा, उसकी वजह से जो हमारी स्किन है वो फटने लग जाती है, ड्राई होने लग जाती है। तो अगर हमारी स्किन ड्राई हो रही है तो सबसे पहली चीज़ है हमें अपनी बॉडी को हाइड्रेट करना होगा। हाइड्रेट रखने के लिए हमें क्या करना होगा, ज़्यादा से ज़्यादा पानी पीना होगा। पर ठंडों में हम ज़्यादा पानी नहीं पी पाते हैं तो हमें गुनगुना पानी पीना चाहिए और हमें काढ़ा पीना चाहिए। इसके साथ ही हम सूप पी सकते हैं। ये जो चीज़ें होती हैं ये लिक्विड चीज़ें होती हैं जिनसे हमारी बॉडी में पानी की कमी भी नहीं होगी और हमारी बॉडी हाइड्रेट रहेगी। तो ये जो चीज़ें हैं वो आपको लेनी चाहिए। जो ज़ीरो से सिक्स मंथ के बच्चे होते हैं वो सिर्फ ब्रेस्ट मिल्क लेते हैं, अब वो बच्चे तो ये सारी चीज़ें नहीं ले सकते, तो उनकी स्किन को आप कैसे हाइड्रेट कर सकते हैं। सबसे पहली चीज़ जो मदर है वो इन चीज़ों को ले तो उनकी बॉडी हाइड्रेट रहेगी। उनकी बॉडी हाइड्रेट रहेगी तो उनकी वजह से उनके बच्चे तक वो चीज़ पहुंच जाएगी दूध के माध्यम से, तो बच्चों को भी उन सब चीज़ों का बेनिफिट मिलेगा। दूसरी चीज़, बच्चों की स्किन को हाइड्रेट रखना है या बच्चों की स्किन को सॉफ्ट रखना है तो उसके लिए आपको क्या चीज़ें करनी होंगी। सबसे पहली चीज़, आपको बच्चे की रेगुलर बेस पर मसाज करनी चाहिए। फुल बॉडी मसाज करना सर्दियों के टाइम में थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, तो इसके लिए आप क्या कर सकते हैं, अगर बहुत अच्छी धूप है तो आपको कोशिश करनी होगी कि आपको अपने बच्चे की मसाज करनी चाहिए। बट अगर धूप नहीं है, बहुत ठंडा मौसम है, तो आपको अपने बच्चे के जो सर है उसको अच्छे से ऑयल मसाज देनी चाहिए और उस पर हमेशा अच्छे से ऑयल रहना चाहिए। ये चीज़ आपको दिन में तीन टाइम करनी चाहिए सर्दियों में। और इसके साथ ही आपको अपने बच्चे के हाथ और पैर जो हिस्से खुले रहते हैं उनको अच्छे तरीके से ऑयल लगाना है और मसाज देनी है। इससे क्या होगा, वो जो ऑयल है वो बच्चे की स्किन के अंदर जाएगा, जिससे बच्चे की जो स्किन है वो सॉफ्ट होगी और उसमें मॉइस्चर आएगा। और एक काम आप और कर सकते हैं, एक मोम बनाना चाहिए आपको, जैसे पेट्रोलियम जेली आती है वैसलीन की, वैसे ही एक चीज़ आप अपने घर पे बना सकते हैं। कैसे, जो मोम होती है उस मोम को पिघलाइए, जब मोम पिघल जाएगी तो उसको इकट्ठा करके रखिए। उस पिघली हुई मोम में आपको जो तेल है उसे मिलाना है। उस तेल को आपको गर्म करके अच्छे से पका लेना है। उस तेल को आपको उस पिघले हुए मोम में मिलाना है और उसको जमने के लिए छोड़ देना है। वो जो मोम बनेगा उस मोम से आप अपने पैरों की जो एड़ियाँ होती हैं जो फट जाती हैं वहाँ पे उसको अप्लाई कर सकते हैं। जो होठ फट जाते हैं वहाँ पे उसको अप्लाई कर सकते हैं। अब देखिए जो न्यू मदर्स होती हैं उनको भी कुछ बातों का ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि जो न्यू मदर्स होती हैं वो भी बिल्कुल अपने बच्चे की तरह ही होती हैं। उनको भी सर्दी जुकाम और ये जो ठंड है बहुत जल्दी लग जाती है। तो डिलीवरी के बाद आपको क्या करना चाहिए, आपको अच्छे से कैप पहननी चाहिए, सॉक्स पहनने चाहिए, अपनी पूरी बॉडी को कवर रखना चाहिए। आपकी बॉडी ओपन नहीं रहनी चाहिए, क्योंकि अगर आपकी बॉडी ओपन रहती है, खुली रहती है, तो इससे क्या होता है, आपको ठंड लग सकती है, जिसकी वजह से आपके बच्चे तक वो ठंड पहुंच सकती है। दूसरी चीज़, अगर आपकी स्किन ड्राई और डल हो रही है तो आपको क्या काम करना चाहिए, अपना सर, अपने हाथ और अपने पैर अच्छे से ऑयल से मसाज करनी चाहिए। आपके सर में हमेशा ऑयल रहना चाहिए। अगर आपके सर में अच्छे से हमेशा ऑयल रहेगा तो आपकी बॉडी को ठंड नहीं लगेगी और आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। ज़ीरो से सिक्स मंथ का बच्चा है वो सिर्फ अपनी मदर पे डिपेंड करता है, वो एक्सटर्नल कोई और चीज़ नहीं ले सकता है ठंडों में। तो मदर अगर इन चीज़ों का ध्यान रखेंगी तो बच्चे तक कोई ठंड नहीं पहुंचेगी। और अगर बच्चे को कोई सर्दी जुकाम में ठंड होती है तो मदर को देखना होगा कि उन्हें कुछ ऐसी चीज़ें लेनी होंगी जो उनके दूध में मिलकर उनके बच्चे तक पहुंचे। अगर बच्चे को सर्दी जुकाम होता है तो माँ को क्या करना चाहिए, अच्छे से काढ़ा पीना चाहिए, अच्छे से सूप बनाना चाहिए, लहसुन की कलियाँ खानी चाहिए, मुलेठी खानी चाहिए, जो जायफल होता है उसको खाना चाहिए। तो ये जो सारी चीज़ें हैं ये मदर को लेनी चाहिए। नेक्स्ट चीज़ क्या होती है, बच्चे के हाथ फट गए, जो बच्चे की जो स्किन है वो फट गई, तो आप क्या करेंगे, बच्चे को अच्छे से ऑयल लगाइए। आप चाहें तो जो सरसों का तेल होता है उसको यूज़ कर सकते हैं। इसके बजाय आप जो देसी घी होता है उसको अपने बच्चे के ऊपर यूज़ कर सकते हैं। अब आप एक काम और कर सकते हैं, जो सरसों का तेल है उसको बना सकते हैं। कैसे, सरसों के तेल में कुछ कलियां आप लहसुन की पकाइए और उसी के साथ अजवाइन डाल दीजिए। इसको अच्छे से पका दीजिए। जब पका के ये ठंडा होने वाला हो तो उसमें एक जायफल भी डाल दीजिए। जायफल को पकाना नहीं है, जब तेल गर्म हो रहा हो हल्का तो उसमें जायफल डाल दीजिए। इसके बाद क्या होगा, उस तेल को आप छान लीजिए और जायफल को निकाल लीजिए। जिस भी स्टील के बर्तन में आप इस चीज़ को स्टोर कीजिए और जब भी आप अपने बच्चे के लिए ऑयल लगाएं बच्चे को, तो इस ऑयल को आप गर्म कीजिए। और जब भी आप गर्म करेंगे हमेशा उस ऑयल में जायफल पड़ा होना चाहिए। तो जो जायफल होगा इसकी जो बेनिफिट्स होंगे वो बच्चे को मिलते रहेंगे। तो जायफल जो है वो तो पकाना नहीं है आपको, वो हमेशा उस बच्चे के जो आपने तेल बनाया है उसके अंदर रहना चाहिए। जब भी आप बच्चे को ऑयल लगाएं उस ऑयल को गर्म कीजिए, फिर बच्चे की मसाज कीजिए। इससे क्या होगा, बच्चे को अच्छी जो गर्मी है वो मिलेगी। इसके लिए आपको हमेशा ध्यान रखना होगा, फुल बॉडी मसाज नहीं कर पाते हैं तो सर, पैर और हाथ, इन तीन चीज़ों को आपको अच्छे से मसाज देनी है। इसके बाद जब रात का टाइम होता है तो हल्का गुनगुना तेल करके अपने बच्चे के सीने पे लगाइए। ये बच्चे की जो पीठ है उसको रब कीजिए, बिना कपड़े उतारे हल्का सा कपड़े ऊपर करके हल्के हल्के आप बच्चे के सीने पे और बच्चे के पीठ पे मसाज कीजिए और बच्चे के सर पे अच्छे से कीजिए। और यहाँ पे जो गड्ढा होता है बच्चों के, वहाँ पे भी ऑयल की जो बूंदें हैं वो डालिए। इससे क्या होगा, बच्चे को ठंड नहीं लगेगी।
तो ये चीज़ें हो गई, बच्चे को अगर ठंड लगती है तो आपको क्या-क्या बातों का ध्यान रखना हो। इस चीज़ को आप घर पे ट्राई कीजिए और मुझे comment करके ज़रूर बताइएगा कि ये चीज़ आप पे वर्क करी या नहीं करी। कोई भी चीज़ अगर आप ट्राई करते हैं तो वो एकदम से वर्क नहीं करती है, वो एकदम से वर्क करे इसके लिए आपको वो चीज़ एक हफ्ते तक यूज़ करनी चाहिए। तो आशा करती हूँ मेरी छोटी सी वीडियो थी आपको पसंद आई होगी। तो प्लीज़ इस वीडियो को like कीजिए, share कीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe ज़रूर कीजिएगा। हमारी वीडियो को पूरा देखने के लिए आप सबका धन्यवाद। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा।